और चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। Pakistan में एक बार फिर तख्ता पलट की हलचल तेज है। मार्च महीने में प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने वाले shehbaz sharif की जगह imran khan की वापसी का हल्ला मचा हुआ है। imran khan की पार्टी के नेताओं ने खुलेआम जो है वो ऐलान करना शुरू कर दिया है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर और imran khan में बड़ी डील हो चुकी है। कहा जा रहा है कि इस डील में मौलाना डीजल के नाम से कुख्यात फजलुर रहमान ने जो है अहम किरदार निभाया है। देखिए।
Pakistan में पलटीबाजी, पावर में लौट रहे हैं नियाजी। शहबाज के सिर पर मुनीर ने लटका दी दो धारी शमशीर। Pakistan में तुरुप का पत्ता बने मौलाना डीजल। इस्लामाबाद का तख्त फिर से डोल रहा है। कठपुतलियों में फेरबदल की तैयारी है। प्रधानमंत्री पद पर नई ताजपोशी की जबरदस्त हलचल है। shehbaz sharif की विदाई और imran khan की सत्ता में वापसी के चर्चे रावलपिंडी से इस्लामाबाद तक हिलोरे मार रहे हैं। ऐलान तो यहां तक हो रहा है कि जेल में बंद imran khan ने आर्मी चीफ आसिम मुनीर से बड़ी डील डन की है। डील के तहत उन्हें फिर से पपेट पीएम की पदवी मिलेगी, मगर कुछ शर्तों के साथ। जाहिर है ऐसे में मौजूदा पीएम shehbaz sharif की शामत आएगी। लेकिन अचानक ही सारा पासा पलट कैसे गया? Pakistan की हुकूमत की चूलें क्यों हिल गईं? किसने की imran khan की सेना से सेटिंग? क्या बुशरा बीवी के एजेंट्स ने मिशन पॉसिबल बनाया या फिर डीजल मौलाना ने शरीफ ब्रदर्स को गच्चा दिया? हकीकत हैरत अंगेज है, मगर जो खिचड़ी पड़ोसी मुल्क में पक रही है उसने नवाज शरीफ और भुट्टो खानदान का जायका बिगाड़ दिया है, क्योंकि इमरान की जेल से रिहाई और पीएम की पावर में आना Pakistan में बड़े कत्लेआम का सीधा सिग्नल है। सबसे पहले सुनिए कभी Pakistan के विज्ञान मंत्री रहे फवाद चौधरी क्या कह रहे हैं।
डील जो है वो आउट ऑफ क्वेश्चन है। कोई भी अगर imran khan आज डील करते हैं एस्टैब्लिशमेंट से या तो वो तो shehbaz sharif बन जाएंगे। आज आप देखें ना shehbaz sharif की क्या हैसियत है।
shehbaz sharif की हैसियत सेलेक्टेड पीएम की है, लेकिन आर्मी चीफ आसिम मुनीर को यह सिलेक्शन रास नहीं आ रहा है। अडियाला जेल में बंद imran khan को इसी मौके का इंतजार था। जिन फवाद चौधरी ने shehbaz sharif की हैसियत बताई है, उन्हीं से सुनिए इमरान और आर्मी चीफ की डील में बिचौलिया कौन है। पाकिस्तानी हुकूमत का तुरुप का पत्ता भी खुल गया है।
मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो इस वक्त सबसे मेरे ख्याल में एक तुरप का पत्ता है इस सारे इस कार्ड की गेम का। अगर इस वक्त कोई बादशाह है तो फजलुर रहमान है, और वो अगर ना माने इस हुकूमत तो उसको मैनेज ना कर सकी, ये हुकूमत नहीं चल सकती।
इस कदर की साफगोई शायद ही कहीं दिखती हो, लेकिन ये Pakistan की सियासत है। यहां हर घड़ी पासा पलटता है। आर्मी चीफ का माथा ठनका भर नहीं कि इस्लामाबाद में सिंहासन डोल जाता है, क्योंकि असल बादशाह सेना प्रमुख ही है, जिनसे imran khan की डील लगभग डन हो गई है। imran khan का दायां हाथ कहे जाने वाले शहरयार अफरीदी ने खुलकर डील की डिटेल पब्लिक के सामने रखी थी, जिसके तहत सेना imran khan को जेल से रिहा कर सारे मुकदमेबाजी से भी राहत देने को तैयार है। imran khan को इसके एवज में पहले की तरह कठपुतली प्रधानमंत्री वाला रोल प्ले करना होगा। साथ ही उन्हें सेना के खिलाफ की गई अब तक की तमाम बयानबाजी से तौबा भी करनी होगी। शहरयार अफरीदी ने डील का जो ब्यौरा दिया था उसे आपको सुनना चाहिए।
क्या मुज़ाकरात करेंगे? हाँ, मुज़ाकरात हम करेंगे, लेकिन हम मुज़ाकरात करेंगे आर्मी चीफ के साथ, DGI के साथ, Pakistan की फौज के साथ।
imran khan साहब की ख्वाहिश है कि वो फौजी क़यादत से बात करें।
मेरी लीडर की पहले दिन से ख्वाहिश थी एंगेजमेंट की कि हम एंगेज करें, और उस तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था।
खान साहब बात करना चाहते हैं, वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा।
रिस्पॉन्स आता तो कौम के सामने होता।
ये तो देखिए सियासी तौर पर अपनी कमजोरी बता रहे हैं कि हम जो है बार बार मिलिट्री क़यादत से अप्रोच करते हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, वो हमें घास नहीं डालते।
शहजाद, ये नहीं, आप अपनी तरफ से ये अल्फाज जो इस्तेमाल कर रहे हैं, घास डालने वाली बात नहीं है। ये मुल्क मेरा है, फौज मेरी है। हम Pakistan के बेहतर मुस्तकबिल के लिए आर्मी चीफ से बात कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? एस्टेब्लिशमेंट ही, क्योंकि तमाम चीजें आके वहीं पर।
और चले फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए News18 Rajasthan. नमस्कार।